हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे and welcome to my new vedio. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ मैंने अपनी kitchen के लिए क्या न्यू प्रोडक्ट मंगवाया। तो चलो साथ में अनबॉक्सिंग करते हैं। तो कुछ इस तरह से पैक होकर के आई थी। Indus valley का मैंने ये प्रोडक्ट मंगवाया है, तो साथ में इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। आप देख सकते हो कितने अच्छे से इसको पैक करा हुआ है ताकि डैमेजिंग वगैरह की कोई प्रॉब्लम ना आए। चारों तरफ से अच्छे से इसको टेप वगैरह लगा करके अच्छे से पैकिंग इसकी करी हुई है। तो साथ में अनबॉक्स करते हैं इसको। ये चीज़ें मैं अपने घर के लिए, अपनी kitchen के लिए या अपने लिए मंगवाती हूँ, वो सब मैं आप सबके साथ शेयर करती हूँ। तो मैंने सोचा कि चलो ये वाला प्रोडक्ट भी अभी अभी जस्ट मुझे डिलीवर हुआ था और मैं रेडी भी थी, मेरे को एक्चुअली कहीं जाना था अभी, तो फिर मैंने कहा चलो इसकी अनबॉक्सिंग करके फिर चलते हैं। तो ये यहाँ पे मैंने इसको निकाल लिया था, अच्छे से थर्माकोल वगैरह से ये पैक करी हुई थी और उसके साथ ये कुछ कार्ड्स वगैरह भी आए हुए थे जिसमें इसको क्लीन करने का प्रोसेस और ये सब चीज़ें लिखी हुई थी, बिलिंग वगैरह थी और Indus valley कौन कौन से cast iron के प्रोडक्ट बनाती है वो सारा कुछ इसमें लिखा हुआ था। ये देखो कितनी सारी चीज़ें जो हैं, cast iron का ही था ये पूरा एनवलप, क्योंकि मैंने cast iron का मंगवाया हुआ था। एक और भी था जिसमें ट्राई प्लाई वगैरह या जो भी इनका पूरा Cookware का है वो सारा दिया हुआ था उसमें, बट ये वाला जो था वो प्रॉपर cast iron वाला था। और इसमें एक thank you का कार्ड भी था और उसमें मेरे को टेन परसेंट का ऑफ मिला हुआ था कि नेक्स्ट टाइम अगर मैं दोबारा से Indus valley का कोई भी Cookware ऑर्डर करती हूँ तो मेरे को टेन परसेंट उसमें ऑफ मिलेगा। और ये कुछ हैंडमेड एक कार्ड भी लिखा हुआ था, thank you card था, जो कि बहुत अच्छा लग रहा था। मतलब कोई आपको स्पेशली एक हैंडमेड कोई चीज़ देता है तो अच्छा लगता है। और उसके बाद चलो इसके, इसको अनपैक करते हैं। इसको मंगवाने के लिए ना, मतलब मैं ना पहले ट्राई प्लाई सोच रही थी मंगाने के लिए, क्योंकि जब से मैंने ट्राई प्लाई का कुकर मंगवाया था ना, तो मेरे को था कि मेरे को ट्राई प्लाई का ये फ्राई पैन या फिर कढ़ाई मंगवानी है। फिर उसके बाद ना मैंने थोड़ा सा सर्च करना स्टार्ट करा कि आ, क्योंकि ट्राई प्लाई से मैं एकदम हैप्पी थी, मैं काफ़ी टाइम से यूज़ भी कर रही हूँ, और तो मेरे को ना ट्राई प्लाई मंगाना था, बट मुझे ऐसा कुछ चाहिए था जो कि एक चीज़ से ना मैं मतलब ट्राई करती हूँ कि एक चीज़ से ना मेरे मल्टीपर्पज़ सॉल्व हो सकें। तो अभी फ़िलहाल जैसे मैं अपनी kitchen को अपडेट कर रही हूँ धीरे धीरे, मैं आप सबके साथ भी शेयर करती रहती हूँ। तो आ, मेरे को चाहिए था कि मेरा एक प्रोडक्ट ना मल्टीपल यूज़ का हो, तो फिर मैंने ट्राई प्लाई को अभी साइड में कर दिया था। तो मेरा मन में आया कि मैं cast iron ऑर्डर करती हूँ। Cast iron health purpose से ट्राई प्लाई से ज़्यादा हेल्दी होता है। हमारे दादी नानी बहुत लंबे टाइम से cast iron यूज़ करती रहती हैं। आयरन के पॉट्स में खाना बनाया जाता था बहुत पहले से, जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है, हमारी health के लिए बहुत अच्छा होता है। और कुछ इस तरह से थी ये पैन, और इस तरह से इसमें इसको वॉश करने का, इसको फर्स्ट टाइम यूज़ करने का पूरा मतलब सब कुछ इसमें दिया हुआ था। आपको इसको कैसे यूज़ करना है, इसको कैसे मेंटेन करना है, पूरा एक किट बना करके दी हुई थी।
तो हैवी बॉटम था इसका बहुत ज़्यादा और डायमेंशंस आप इसकी देख ही सकते हो कितनी ज़्यादा है ये। और उसके बाद मैं इसको फ़र्स्ट टाइम यूज़ करने के लिए ना रेडी कर रही थी। तो सबसे पहले तो मैंने इसको अच्छे से वॉश कर लिया था। नॉर्मल आप जो विम जेल या सोप वगैरह यूज़ करते हो उसी से ही पैड से आपको नॉर्मली इसको वॉश कर लेना अच्छे से। अच्छे से वॉश करने के बाद इसको आपको एक कॉटन के क्लॉथ से या टॉवल से इसको अच्छे से आपको ड्राई कर लेना है। और ड्राई करने के बाद इसके ऊपर आपको थोड़ा सा पहले आप हीट कर सकते हो, बट यहाँ पे मैंने हीट नहीं करा था क्योंकि वॉश करने के बाद ना मैंने थोड़ा सा गर्म पानी इसमें डाल करके बॉयल दिला करके फेंका था, ताकि जो भी ऊपर केमिकल या फिर जो भी मतलब कुछ भी होता है, पैकेजिंग वगैरह में भी थोड़ा बहुत गंदा वगैरह हो जाता है, तो वो सारे टॉक्सिन्स वगैरह ना निकल जाएँ। तो मैंने इसमें एक बार गर्म पानी बॉयल कर लिया था और उसको थ्रो कर दिया था। तो वॉश करने के बाद फिर अच्छे से मैंने इसको ड्राई करा और उसके बाद फिर मैंने इसके अंदर ऑयल की कोटिंग कर ली थी। और नया नया आया था तो बेटू ने बोला कि इसमें मम्मा कुछ मुझे न्यू सा बना करके दो। तो मैंने कहा चलो अभी हम मुझे ना दो तीन घंटे के बाद जाना था, मनीष जब आ जाएंगे ऑफिस से, तो फिर मैंने कहा चलो मैं बना देती हूँ। नाइट के लिए ना मैंने आलू बॉईल करे हुए थे क्योंकि आलू की सब्ज़ी मैं बनाने वाली थी, तो बेटू ने बोला कि उसको कुछ खाना है अभी, तो फिर मैंने कहा चलो अभी कुछ बनाते हैं। तो जो आलू मैंने बॉईल करे हुए थे उनको मैंने अच्छे से मैश कर लिया था और एक अनियन जो था वो मैंने रफली चॉप कर लिया, मतलब थोड़ा बारीक करके चॉप कर लिया था और उसके अंदर थोड़ा सा मैंने गार्लिक भी ऐड करा हुआ था और थोड़ा सा पोहा ऐड करा था ताकि बाइंडिंग वगैरह अच्छी हो सके। पोहा था और थोड़ा सा बेसन मैंने इसके अंदर ऐड करा था। और बाकी जो सूखे मसाले होते हैं, थोड़ा सा जो चाट मसाला होता है वो, नमक और हल्दी, ये तीन चीज़ें इसमें मैंने यूज़ करी थी। और अच्छे से उसको मैश करके मतलब उसका डोसा रेडी कर लिया, आपका रेडी होता है डोसे टाइप का। और फिर मैंने थोड़ा सा हाथों पे ऐसे ऑयल ले लिया था। पैन मेरी बिल्कुल रेडी थी यूज़ होने के लिए, उसके अंदर मैंने ऑयल की कोटिंग अच्छे से कर ली थी। जब भी आप आयरन या cast iron की चीज़ें यूज़ करते हो ना तो उसमें आपको ऑयल की कोटिंग ऑलवेज़ करके रखनी होती है। इसी से ही वो फिर उसके अंदर जो मतलब एक रस्ट सा लगने लगता है ना, तो वो प्रॉब्लम कभी भी नहीं आती है अगर आप इस तरह से उसको मेंटेन करके रखोगे तो। तो यहाँ पे जो भी मैंने ये रेडी करा था, इसकी आप बॉल्स भी बना सकते हो और थोड़ा सा ऐसे लॉन्ग शेप ओवल टाइप होती है ना वो भी बना सकते हो। तो मैंने उस शेप, किसी भी शेप में आप उसको मतलब कोई भी शेप आप उसको दे सकते हो। और दूसरी साइड ना मेरे ऑयल डिस्पेंसर में ऑयल भी ख़त्म हो गया था तो उसको मैं रिफ़िल कर रही थी। पहले वाली बॉटल में थोड़ा सा बचा हुआ था, पहले मैंने वो यूज़ कर लिया था और फिर न्यू बॉटल मैंने खोल करके उसको रिफ़िल कर दिया था। और इधर से मेरी जो ये बॉल्स मैंने बनाई थी ना, मैं कटलेट बनाने वाली थी, आलू के जो कटलेट होते हैं, तो वही मैं बना रही थी। अभी मैं डीप फ्राई करके कुछ बनाना चाह रही थी। मेरे को ना चेक करना था कि मैं इसके कितने सारे यूजेस निकाल सकती हूँ, कि मेरे को cast iron जो मैंने सोच करके मल्टीपर्पज़ यूज़ सोच करके लिया था वो सही डिसीज़न था या फिर मेरे को ट्राईप्लाई में ही कंटिन्यू करना चाहिए था। मतलब वो स्टील की आती और उसमें जस्ट मैं कुकिंग ही कर पाती थी, फ्राइंग वगैरह का काम हो सकता। और मेरे पास अगर आपने देखा होगा तो मेरे पास नॉन स्टिक तवा है जो कि मैं अभी यूज़ करती हूँ।
चपाती या पराठे बनाने के लिए। तो मेरे को चाहिए था कि मेरे सारे पर्पस उससे सॉल्व हो जाएं, तो इसलिए मैंने cast iron का पैन मंगवाया। और आप देख सकते हो कितना सारा स्पेस है। एक बार में जितने भी मैंने ये कटलेट बनाए थे वो सारे एक बार में आ गए थे और उनको पलटने के लिए अच्छा खासा स्पेस भी उसमें था। तो यहाँ पे मेरे जो कटलेट थे वो बन रहे थे और दूसरी साइड मैंने टी भी बनने के लिए रख दी थी क्योंकि मनीष आ गए थे तो उनको टी चाहिए होती है साथ में। और यहाँ पे मेरे जो कटलेट्स थे वो बहुत अच्छे से बन के रेडी हो गए थे, बिल्कुल चिपके नहीं थे। जब हम ऑयल की कोटिंग कर देते हैं ना cast iron में तो वो नॉन स्टिक जैसा बिहेव करने लगती है और वो नॉन स्टिक जैसा ही वर्क करती है, उसमें ये स्टिक स्टिक होने की कोई प्रॉब्लम आती नहीं है। और यहाँ पे बस हमारे गर्मा गर्म कटलेट बन के रेडी थे। हम लोग चाय के साथ इंजॉय कर रहे थे। चाय हम दोनों नहीं पीते हैं, बेटू और मैं, तो हम अपना कटलेट सॉस के साथ इंजॉय कर रहे थे और मनीष अपना टी के साथ इंजॉय कर रहे थे। पास की क्लिप मैंने इसकी ली थी, वो पता नहीं फ़ाइल सपोर्ट नहीं कर रही है, मैं उसको ऐड कर रही हूँ तो वो करप्ट शो कर रही है, तो फिर वो मैं पास से दिखा नहीं पाई आपको। बहुत अच्छा कलर आया था और बहुत अच्छे से बने थे। तो यहाँ पे हम अपना कटलेट इंजॉय कर रहे थे। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया था कि मेरे को चाहिए था मल्टीपल यूज़ में उसके निकाल सकूँ, तो मेरे पास तवा जो है वो नॉन स्टिक है, तो मेरे को नॉन स्टिक तवा भी मेरा रिप्लेस हो जाए, इसमें मैं क्या चपातियाँ सेक सकती हूँ। तो मैं चपाती सेक करके देख रही थी, आप खुद देख सकते हो बिल्कुल परफेक्टली चपातियाँ इसमें सिक रही हैं, बिल्कुल फूल रही हैं चपातियाँ, और जैसे कि नॉर्मल तवे पे आप बनाते हो ना वैसे ही बन रही हैं। बस थोड़ा सा ये उठाने में बहुत ज़्यादा हैवी लगता है, आपको अगर हैबिट नहीं है तो थोड़ा सा फर्स्ट टाइम लगेगा। उसका भी मैं आपको सॉल्यूशन बताती हूँ। मैं मम्मी से बात कर रही थी, मैंने उनको बताया इस प्रोडक्ट के बारे में कि मैंने ये मंगवाया है, तो मम्मी ने मुझे सॉल्यूशन दिया कि बार बार उसको उठाने की क्या ज़रूरत है, वैसे भी जब हम डायरेक्ट बर्नर पे रोटी को डालते हैं ना वो बहुत अनहेल्दी तरह होता है रोटी को पकाने का। तो हेल्दी चपातियाँ हम सेकते हैं ना, उसको तवे पे हमको रुमाल से ही फुलाना चाहिए, वो एक हेल्दी पर्पस होता है। तो मेरा वो पर्पस भी सॉल्व हो गया कि मुझे उठाने में ना काफ़ी हैवी हैवी फील हो रहा था कि जब मैं चपातियाँ सेक रही थी उसमें से निकाल करके जब मैं बाहर बर्नर पे डालती थी तो उठाने में ना थोड़ा हैवी लगता था, और मेरी ये वाली प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई थी। नेक्स्ट टाइम मुझे पता था कि डायरेक्ट जो हम बर्नर पे सेकते हैं रोटी वो हेल्दी नहीं होती है, बट एक बार हम दोबारा उस चीज़ को रिपीटली सुन लेते हैं ना तो फिर हम उस चीज़ को आ, मतलब करने लगते हैं। तो अब मैं चपातियाँ जो हैं वो डायरेक्ट बर्नर पे नहीं सेकूँगी, अपने इस पैन के अंदर ही रोटी को फुला फुला करके सेकूँगी। तो मेरा ये वाला पर्पस भी जो था वो सॉल्व हो गया था। अब मुझे तवा भी नया नहीं लेना पड़ेगा और मेरा फ्राई पैन का डीप फ्राइंग का डीप फ्राइंग मैंने अभी आपको करके दिखाई, चपातियाँ मैंने अभी आपको इसमें सेक के दिखाई। अब आई थी बारी सब्जी वगैरह खाने की। आपको पता होगा आयरन में या cast iron में सूखी सब्जियों का तो टेस्ट ऑसम आता ही है। तो मैंने कहा चलो चने बना करके देखते हैं। ब्लैक वाले चने मैंने नाइट में सोक करके रखे थे और मैंने कर लिए थे और इसके अंदर मसाला वगैरह जो था, प्यूरी वगैरह बना करके मैंने डाला था और इतने ज़्यादा टेस्टी बने थे, टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं आया था। इनफैक्ट जो cast iron के बर्तन में खाना कुक होता है ना, उसमें टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आता है और हेल्थ पर्पज़ से तो वो अच्छा होता ही है। और आप लुक वाइज भी देख सकते हो, इसने मेरे kitchen के लुक को और भी ज़्यादा इन्हांस कर दिया। तो ओवरऑल मतलब मेरा, मेरे को बेस्ट बाइंग लगा कि मेरे सारे पर्पस इस पैन को लेने से सॉल्व हो गए। मेरा तवा तवा का जो काम है वो भी हो गया, डीप फ्राइंग का काम भी हो गया, फ्राइंग का काम हो गया, सब्जी भी मेरी इसी में बन जाएगी। मेरे को और किसी Cookware पे इन्वेस्ट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और मेरे kitchen को भी एक अच्छा सा लुक दिया है इसने। तो Indus valley का मैंने ये वाला प्रोडक्ट मंगवाया था जो कि मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद आया। आपको कैसा लग रहा है kitchen में मेरे, कैसा लग रहा है ज़रूर मेरे को कमेंट करके बताना। और देखो काफ़ी देर रखे रहने से ना चनों का कलर भी चेंज होने लगा है। तो अगर आप कुछ जैसे दाल वगैरह बनाते हो तो आप बना करके साथ के साथ उसको दूसरे पॉट में ट्रांसफ़र कर सकते हो, मतलब जो सर्विंग पॉट्स वगैरह होते हैं उसमें ट्रांसफ़र कर सकते हो। सब्ज़ी के टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं आएगा, इनफैक्ट जो सब्ज़ी का टेस्ट है ना वो और ज़्यादा अच्छा बनेगा। तो Indus valley का ये प्रोडक्ट मुझे बहुत पसंद आया, मेरे सारे के सारे पर्पस सॉल्व हो गए और मैं बहुत हैप्पी हो गई क्योंकि मेरी बहुत सारी सेविंग्स भी हो गई इसके साथ, वरना मुझे अलग-अलग चीज़ों पे इन्वेस्ट करना पड़ता। और बस फ्रेंड्स, आज की वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। I hope आपको ये अच्छा लगा होगा। आपको भी ये प्रोडक्ट अच्छा लगे तो आप भी अपने लिए ऑर्डर कर सकते हो, ऑनलाइन ये हर जगह अवेलेबल है। तो मिलते हैं एक न्यू वीडियो में, till then take care friends, bye bye.